Aslam o alykum, मेरा नाम मोहम्मद babar ali और आप देख रहे हैं embroidery maintenance YouTube channel. Dosto AJ का जो टॉपिक है वो ये है कि ये embroidery machine का शटल है। देखिए एक की ये मेन वाली नोक टूटी हुई है जो टाँका उठाती है, और ये जो दूसरा है इसकी वो ऊपर वाली पतरी टूटी हुई है। ये देखें मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये ये शटल सही है लेकिन ये इसकी जो है ये वाली पतरी देखें यहाँ पर ये पतरी टूटी हुई है, सही है। तो इसको अभी मैं खोल के पूरी सेटिंग बताता हूँ आपको कि किस तरह से ये वाले जो नट है ना, ये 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 तीनों नटों को आपने टाइट करना है, क्योंकि ये तीनों नट टाइट होंगे ना तो उसके बाद बफ मारेंगे तो ये खुल जाते हैं अपने आप। चलें आप इस पतरी को खोलते हैं, एक एक करके इसके सारे नट खोलते हैं और मैं सारी सेटिंग समझाता हूँ इसको किस तरह से रेगमाल मारना है और किस तरह से इसको बफ मारना है, और ये सारा मैं बताता हूँ। वीडियो ये थोड़ी ये बनाने के चक्कर में थोड़ी लंबी हो गई, दस मिनट की हो गई। तो इसके बांधने का तरीका इंशाल्लाह मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि ये शटल बनता कैसे है, सही है। वैसे बताया हुआ तो है मैंने पिछली वीडियो में, वो आपको वहाँ में मिलेगी कि जब आप यूट्यूब खोलते हैं ना तो वहाँ पे लिखा होता है नीले कलर में जो लिखा होता है embroidery maintenance, या उसके नीचे लिखा हुआ है SWM माया, वहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो वो सारी पीछे वाली वीडियो वो सारी आ जाएंगी, ठीक है ना। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो वहाँ जाके आपको जो भी मकसद है आपका मसला है आरी का या एम्ब्रॉयडरी का वो आपको मिल जाएगा। वो मैंने वीडियो डाली हुई है, काफ़ी सारी वीडियो हैं। तो अभी इस शटल को खोलते हैं, इसको खोल के फिर सारा इसको मैं दिखाता हूँ कहाँ पे रेगमाल मारना है और किस तरह से बफ़ मारना है। इसको बफ़ लाजमी मारिएगा। अगर आपके पास बफ़ ग्राइंडर नहीं है तो अच्छे से रेगमाल मार के आप इसको बांध सकते हैं, ये चल जाएगा, इसका कोई मसला नहीं है, ठीक है। भाई लगभग ये सारा शटल खुल गया, दोनों मकसद है वो पहले वाला भी खुल गया और ये भी खुल गया। तो इसकी पतरी वहाँ लगानी है क्योंकि इसकी टूटी हुई है नोक, ये तो अब किसी काम का रहा नहीं। तो दूसरे को हम तैयार कर रहे हैं, उस ये वाली पतरी खोल के देखें इसकी ये नोक टूटी हुई है, ये किसी काम का नहीं है। और इसकी वो वाली पतरी टूटी हुई थी, ये हमारे काम आ सकता है। ये इंशाल्लाह एक साल तक ये शटल और चल सकता है। ये देखिए ये पतरी सही है, ये टूटी हुई है, सही है। सारी सेटिंग मैं बताता हूँ आपको इंशाल्लाह। ये रेगमाल उठाएं ज़ीरो का, ठीक है, और कोई रेगमाल नहीं हो, ज़ीरो का हो और बारीक वाला हो, वो शटल पे मारा करें आप, वो सही चलेगा। दो तरह के रेगमाल आ रहे हैं, एक थोड़ा मोटा होता है और एक ये होता है, ये मारे हैं। ये यहाँ पे देखें ये कट लगा होता है ना, कट आ जाता है शटल पे, चलते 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 यहाँ पे कट लग जाता है। तो एक पीछे कट होता है यहाँ पे, और ये जो आगे की तरफ मैं रेगमाल मार रहा हूँ ना, इसको आपने ख़त्म करना है। तो इंशाल्लाह ये शटल आपका छः महीने साल और चल सकता है, ये मेरा दावा है। अगर कोई इस चीज़ को नहीं मानता तो मुझे कमेंट करके बताए, मैं इंशाल्लाह उसको दिखाऊंगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ।
तो अब इस जगह पे आपने अच्छे से रेगमाल मारना है। यहाँ पे धार जो आती है ना वो ख़त्म करनी है, सही है ना। वो धार पे जब धागा आता है तो धागा छिल जाता है, ऑयल मारो कुछ भी मारो वो नहीं चलता, ठीक है। तो इसकी आगे वाली नोक पे आपने रेगमाल नहीं मारना, वो टाँका उठाने वाली नोक है ना, ये जो सामने है वो भी मैं दिखाता हूँ आपको कि कौन सी जगह पे रेगमाल आपने नहीं मारना। पहले आपने इस जगह पे रेगमाल अच्छी तरह से मारना है, सही है ना। फिर इसकी सारी मैं आपको बताता हूँ तरतीब किस तरह से इसको फिर बफ़ मारना है, वो भी आप अपने हाथों से कर सकते हैं, सही है ना। बाद ऐसा होता है कि बस वो हेड पाँच छः धागे तोड़े या थोड़ी देर उसने तंग किया तो आप लोगों ने निकाल के फेंक दिया। ऐसा ना किया करें, ये सेठों का भी नुकसान होता है। आप कोशिश किया करें कि उसको सेट करने का। देखिए इस जगह पे, पीछे वाली जगह पे आप रेगमाल मार सकते हैं, सही है। आगे की जो नोक है ना, आगे वाली, ये यही इसी जगह की आगे की जो नोक है, इस पे आपने रेगमाल नहीं मारना। ठीक है, पीछे की तरफ इस तरह से ये धार भी चेक कर लें आप कि कोई धार तो नहीं है। धार हो तो रेगमाल मार लो, नहीं हो तो कोई ज़रूरत नहीं है आपको। बफ बफ जब मारेंगे तो वो ख़त्म हो जाएगी, सही है ना। तो ये सेटिंग है सारी इसकी शटल की। और अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह से करेंगे ना आप तो ये चलेगा, नहीं चले तो मेरे को आप कमेंट कर रहे हैं यूट्यूब पे, मैं इंशाल्लाह फिर उस चीज़ का ज़िम्मेदार होऊंगा, सही है ना। इसको अच्छी तरह से यहाँ पे भी रेगमाल मार लें, ठीक है। इस जगह पे रेगमाल मारेंगे तो हाँ, मैं दोबारा कह रहा हूँ कि रेगमाल ज़ीरो का होना चाहिए, बिल्कुल बारीक वाला होना चाहिए। वो रेगमाल लगता है शटलों पे, इससे थोड़ा भी मोटा होगा ना तो वो नया शटल पे मारोगे तो वो भी ख़राब हो जाएगा, सीधी बात है। इस जगह पे भी अपना मार लो रेगमाल अच्छी तरीके से। और ये मेरे दोस्तों की फरमाइश है, मुझे मैसेज आए थे व्हाट्सएप पे कि यार शटल को बनाने की भी वीडियो बनाओ, तो ये उनकी फरमाइश पे मैं बना रहा हूँ। एक बंदा इंडिया से है और एक है अपना फैसलाबाद से, तो इंशाल्लाह ये उनकी फरमाइश पे मैं ये वीडियो डाल रहा हूँ। अब ये देखिए मैं बफ़ मारने की तरफ आया हूँ। यहाँ पे इस तरह से बफ़ मारना, उसको जैसे मैंने पकड़ा हुआ है ना इसी तरह से पकड़ना, नहीं तो ये भाग जाता है, हाथों से छूट जाता है शटल, सही है ना। छूट गया तो फिर वो जहाँ जाके लगेगा, जो जगह जाके लगेगी वो नोक टूट जाएगी, तो फ़ायदा नहीं है। एहतियात से मकसद है इसको आप अपने बफ़ मारना है, इन इन जगहों पे मारना है बफ़, और अच्छी तरह से मारना है, सही है। इसी वजह से मैं ये सारी वीडियो आपको डिटेल के साथ समझा रहा हूँ, ठीक है ना भाईजान। ये देखें अभी इसको इस तरह से बफ़ मार रहा हूँ मैं, ये पूरे शटल को बफ़ मारूंगा। ये देखें बिल्कुल पुराना है, मैं कचरे से उठा के लाया हूँ यार, और ये इंशाल्लाह चलेगा, ये मेरा दावा है।
ये इसकी, इसको बांधूंगा मैं कल या परसों जब टाइम मिलेगा मेरे को तो इसको बांधूंगा। इसके बांधने की वीडियो भी बना दूंगा मैं, वो भी दिखाऊंगा मैं आपको कि हाँ यार बंदा सही बोल रहा है। ये शटल मैं बना के अपने पास रख देता हूँ एक्स्ट्रा, ताकि वो जब Embraide का कोई ख़राब हो तो फौरी तौर पे ये वाला शटल लगा दो और उसको रख दो, फिर टाइम मिलने पे उसको भी बना दिया। सही है ना। तो हम जो है वो शटल बहुत कम लेते हैं नए अपनी मशीनों के लिए, बहुत कम लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है उस मालिक की ज़ात का। ठीक है, अभी ये तकरीबन शटल होने वाला है। अब ये पतरी उठाएं, पतरी को इस तरह से आपने अपना वो मारना है, बफ मारना है, ठीक है ना, ताकि ये भी हाथ से छूट के इधर उधर गुम वुम ना हो जाए। तो इसको भी अच्छे से आपने बफ मारना है। अब इसको लगाऊंगा तो वो भी मैं दिखाऊंगा कि किस तरह से लगाना है। लगाने की भी सेटिंग होती है भाई, सही है ना, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से लगाना है। अच्छे से इसकी धार वगैरह चेक कर लें, यहाँ भी इसको अच्छे से बफ मारें, देखें इस तरह से। आपके पास अगर बफ मशीन है तो सही है, नहीं तो फिर इसको बारीक वाला रेगमाल अच्छे से मार लें। देखें अब इसको हवा ववा मार के लाया हूँ मैं, कितना माशाल्लाह से ये चमक गया। अब इस अब इसकी मैं पतरी लगाने की सेटिंग आपको बताता हूँ कि पतरी किस तरह से लगेगी, उसकी भी सेटिंग होती है, वो अच्छे से लगानी पड़ती है, नहीं तो ये शटल नहीं चलता। ठीक है ना, मैं बार बार आपको यही चीज़ समझा रहा हूँ। देखें, सबसे पहले तो आपने इसको नटों को अपनी जगह पे लाना है और मज़बूत पकड़ना है। आपने पहला नट लगाना है, ठीक है, इसी तरह से ये चारों नट लगा के आपने इसको टाइट नहीं करना। नट लगा रहे हैं ना तो टाइट नहीं करना, चारों नट लगा लेने हैं, लेकिन टाइट बाद में करना है, वो उसको अच्छी तरह से देख के कि अपनी जगह पे आया है भी या नहीं। तो उसके बाद आपने चारों नट टाइट करने हैं एक एक करके, सही है ना। वो भी मैं दिखाता हूँ कि किस तरह से इसको टाइट करना है। देखिए मैंने भी लूज़ छोड़े हुए हैं ये चारों नट, पहले ऐसे आ, वो अपना ढीले करके लगा दें, दो तीन चूड़ियाँ चढ़ा दें यानी कि इसकी। तो उसके बाद इसको टाइट करता हूँ मैं, वो दिखाता हूँ कि इसको किस तरह से टाइट करना है, सही है ना। इंशाल्लाह सारी सेटिंग समझ आ जाएगी आपको, आपका ख़र्चा ज़्यादा होने से बच जाएगा। क्योंकि ये अभी जो हालात चल रहे हैं ना, ये आरी और Embroidery के जो पार्ट्स मिल रहे हैं, ये तो बस इनके रेट तो आसमानों तक गए हुए हैं भाई। तो आप ये देखें इस तरह से इसको बराबर कर लें, मैंने नीचे मारा है ना तो ये काफ़ी हद तक अपनी जगह पे बैठा है। और यहाँ पे देख लें कि यहाँ से ये बराबर कर लें, ये यहाँ से ये नोक बराबर होती है शटल की और ऊपर वाली पतली, ठीक है। तो इसके बाद आहिस्ता से एक एक नट आपने टाइट करना है, इस तरह से हाथ में पकड़ना है और पेचकस फिसलने से बचाना है, क्योंकि पेचकस अगर फिसला तो आपके हाथ में जाके डायरेक्ट वो घुसेगा, और वो कहाँ घुसेगा वो पेचकस भी नहीं जानता और मैं भी नहीं जानता, सही है। लेकिन वो आपको नुकसान ज़रूर देगा। एक मुँह का पेचकस पेचकस हो तो वो उसका मुँह पहले बना लिया करें अच्छे से।
अभी ये चारों नट टाइट हो गए। अब चारों नट टाइट करने के बाद भी इस पर आपने हल्का सा रेगमाल मार रहे हैं, देखें यहाँ पे, ताकि वो नट टाइट करते हैं ना तो वो नटों की धार निकल आती है। वो धार को फिर दोबारा ख़त्म कर दें, दोबारा थोड़ा सा रेगमाल मार के तो दोबारा उस पर आपने बफ मारना है। देखें इस तरह से हाथ मार के उंगली मार के चेक करना है कि धार तो नहीं कोई टकरा रही, सही है ना। अभी दोबारा मैं इसको बफ मारता हूँ, फिर दोबारा दिखाता हूँ इंशाल्लाह। ये चमक गया शटल, ये बेहतरीन चलेगा। अभी मेरा दावा है ये एक साल तक और चल सकेगा, सही है ना। तो यही सेटिंग है सारी, मैं आपको समझाता रहता हूँ। मेरे तो यही कोशिश है कि हर बंदा, जो बंदा इस फील्ड में है वो अपने आप में एक कारीगर है भाई, सही है ना। उसको किसी की मिन्नत करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो वो अपनी मशीन का काम ख़ुद कर सकता है। मैं ये चीज़ें कर रहा हूँ ऑपरेटर भाई लोगों के लिए, सही है। आप इंशाल्लाह मुझे सपोर्ट करें, मैं आपको सपोर्ट करूँगा। आपका कोई भी मसला होगा तो वीडियो को यार, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। देखिए ये किस तरह से माशाल्लाह चमक गया, जैसे नया शटल हो, देखा बिल्कुल बेहतरीन से हो गया ये। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।